रिकॉर्डिंग स्टार्ट तो वेलकम बैक स्टूडेंट आज की क्लास स्टार्ट करते हैं कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन के साथ, जैसे कि लास्ट क्लास में हमने कंसेप्ट सीख लिया था और कुछ आर्टिफिशियल एग्जांपल के थ्रू वैसे तो हमने क्वेश्चन भी कर लिए थे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है डेथ ऑफ़ a partner में, क्योंकि रिटायरमेंट हम करके आ रहे हैं उसी के जैसा है। तो आपको जैसे कि मैं हर बार बोलता हूँ क्लास की डेट और क्लास नंबर जहाँ पर भी आप नोट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, ज़रूर डालें सो that तुम्हारे पास एक क्रोनोलॉजिकल क्रम में जो है सारे नोट्स बने हुए हों। अब बात आती है सर क्वेश्चन करा दीजिए सो that हम समझ पाए कि जो बातें हमने सीखी थी भी हम समझ चुके हैं या नहीं। ठीक है ना बेटा? तो जैसे कि हमें ध्यान रखना बेटा, एक तो यहाँ पर हमें दोनों, दो बातें साथ साथ लेकर समझनी है। एक तो प्रॉफिट का बेस कौन सा है, फिर उसके बाद जनरल एंट्री किस हिसाब से डालनी है, क्या रेशो चेंज हुआ या रेशो चेंज नहीं हुआ, प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, हाँ या ना? इसके लिए डायरेक्टली हम समझेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन से। आप कहोगे सर क्या सेवन एट नाइन टेन ये नहीं करना? नहीं जी, बिल्कुल करना है आपने, लेकिन जो मैं समझाऊँगा, जो मैंने बातें समझाई हैं, वह बातें आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएँगी। पहले हम क्वेश्चन नंबर इलेवन समझेंगे। गॉट it? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन को पढ़ते हैं बेटा। आप सभी बुक अपने पास रखें। मैं मोटी मोटी बातें लिख रहा हूँ जो आपको लिखनी नहीं होती है नॉर्मली एग्जाम में, लेकिन मैं इसलिए लिख रहा हूँ सो that आप स्क्रीन पे देख पाए और समझ पाए उसको। तो इसने कहा बेटा राम मन मनु, राम मनु और हरि तीन पार्टनर थे जिनका रेशो इन्होंने शायद नहीं बताया, मुझे तो कहीं दिख नहीं रहा। इसका मतलब क्या होगा बेटा? One is to one is to one होगा, हाँ या ना? इसमें से किसकी डेथ होगी बेटा? हरी की डेथ होगी। तो हम हरी को क्या कर लेते हैं, हाईलाइट कर लेते हैं। यहाँ तो चीजें आपको सबको पता है। कह रहा Hari died on thirty June. तो जब भी बेटा मैं इस क्वेश्चन को करने का तरीका बताऊँगा आपको, क्योंकि इन क्वेश्चन में गलती जब भी होती है बेटा, वो होती है कॉम्प्रहेंसिव गलती, यानी कि अपने उसको पढ़ने में गलती कर दोगे। तो हमेशा मोटी मोटी चीजें आपको लिख देनी है हमेशा। पहले ऐसे लिखो जितने भी पार्टनर हैं, उसके बाद इसने क्या बताया, हरी की क्या होगी बेटा, डेथ हो गई है। तो जिसकी भी डेथ हो गई आप लिखो हरी डाइड ऑन, और साथ साथ ही उसकी डेट लिख दो, या आप कर लेना, मैं अभी तो कह रहा था आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आप लिख लेना ताकि गलती की गुंजाइश ना रहे। तीस जून 2021 पूरा लिखना है। इस तरीके से क्या होगा सर, इससे ये होगा बेटा क्वेश्चन कभी गलत नहीं होने का, थोड़ी सी मेहनत लगती है लेकिन आपने लिखना है। थर्टी जून 2021 और साथ ही साथ यहीं पे ब्रैकेट में लिख देना है, इसका मतलब उसने कितने मंथ काम किया है। देखो बेटा एक बात मैं आपको बहुत बहुत बारीक बात बताऊँगा जो एग्जामिनर करता है, आपकी बुक में ऐसे क्वेश्चन बहुत कम मिलेंगे देखने के लिए। यहाँ पर ये भी ध्यान देना है एक जून है या तीस जून है।
मैं बहुत ही आराम से कराऊँगा इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझना, बहुत ही आराम से, ठीक है ना। तो 30 जून को जो है उसकी बेटा डेथ हुई है, तो 30 जून को डेथ होने का मतलब समझना कि अप्रैल भी काउंट होगा, ये लिखने की जरूरत नहीं है आपको, मैं लिख के समझा रहा हूँ, मई भी काउंट होगा और जून भी काउंट होगा। लेकिन आ, कितने महीने महीने हो गए इस हिसाब से, थ्री मंथ्स हो गए, ठीक है ना, हाँ या ना। लेकिन ध्यान से अगर मैं आपको समझाऊं, अगर यहाँ पर एक जून होता, एग्जामिनर करता है बोर्ड में, बोर्ड एग्जाम में ऐसा होता है, एक जून लिख देगा, बच्चे बहुत स्पीडली करेंगे, अप्रैल मई जून काउंट कर देंगे। लेकिन आप ध्यान रखना जब शुरुआती डेट होती है जिस महीने की, तो आप उसको काउंट नहीं करेंगे। एक सेकेंड मैं, हाँ बेटा, तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि ये मंथ जब भी काउंट होगा जब भी जिस महीने की उसमें डेथ हुई है और उसकी लास्ट की डेट हो, ध्यान रखना हमेशा, ये बात स्पेशल याद रखनी है आपको, राइट। फिलहाल ये मैंने जो आपको करके समझाया है इसको करने की कोई जरूरत नहीं है, आप अच्छे से काउंटिंग करेंगे, हमेशा ध्यान रखेंगे, इसमें बच्चे गलती कर जाते हैं। उसके बाद क्या करना है आपने, उसके बाद यहाँ लिखना है प्रॉफिट, प्रॉफिट और क्वेश्चन को पढ़ना है। आपको ये पता लगाना है कि क्वेश्चन में प्रॉफिट सेल बेस है या टाइम बेस है, जिसको मैंने आपको बोला था कि आप उसको टाइम बेस बोल देंगे। तो मैं पढ़ता हूँ आगे क्वेश्चन क्या है, his profit of the firm closure of the last accounting year till the date of his death was to be calculate on the basis of average average of three complete financial year of profit before death. Profit of the uh, of the year 31st March 2019, 2020 और 21 respectively one lakh ten thousand, one lakh twenty thousand, one lakh thirty thousand. Calculate Hari's share profit till the date of his death and pass necessary journal entry for the same. ठीक है, तो जैसे आप ये बात पढ़ लेंगे तो आपको ये लिखना है प्रॉफिट ऑन कौन से बेस हो गया हमारा है बेटा, क्योंकि एवरेज का है, मैंने कहा था जब तक सेल ना बताए तो वो सेल बेस नहीं है, उसको हम क्या बोलेंगे, प्रॉफिट ऑन टाइम बेस, ठीक है ना, प्रॉफिट है टाइम बेस। अच्छा टाइम का मतलब क्या हुआ इस क्वेश्चन में, इसका मतलब हुआ एवरेज बेस, एवरेज के अकॉर्डिंग निकालना, हाँ या ना, एवरेज प्रॉफिट के अकॉर्डिंग निकालना। ठीक है सर, यहाँ तक बातें समझ में आई आपको। इसी तरीके से करने हैं फेयर नोटबुक में क्वेश्चन बहुत डीपली और एक एक बात को नोटिस करके, क्योंकि अगर आप इस तरह से फॉलो करोगे तो एग्जाम में हंड्रेड वन परसेंट ठीक करके आओगे। अगर आप इस मेथड को फॉलो नहीं करोगे, बहुत स्पीडली करना चाहोगे, तो मैं गारंटी लिख के दे रहा, आप अपने स्कूल में भी साइकिल टेस्ट या फिर जो भी टेस्ट दोगे ना, वहाँ पे गलत आएगा क्वेश्चन। आप कहोगे सही करके आए लेकिन आंसर नहीं आएगा।
क्यों? क्योंकि इनमें गलती होने के चांस कई जगह होते हैं। तो यहाँ पे ये वाली बात होगी, जून को आप कब काउंट करेंगे, दूसरा टाइम से गुना मल्टीप्लिकेशन करनी है या नहीं, जैसे लास्ट क्लास में मैंने आपको चीजें समझाई थी। तो इसलिए आप शुरुआत में हल्के चलें तो ज्यादा अच्छा होगा। तो profit on time base average profit है, ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आ गई। तो इसलिए हम यहाँ तक बातें लिखने के बाद आप सीधा क्या निकल लें, जो भी आपको बेस का वो उसके हिसाब से चलना है। तो यहाँ पर क्या क्या है, एवरेज प्रॉफिट। तो सबसे पहले हम निकालेंगे बेटा एवरेज प्रॉफिट। और एवरेज प्रॉफिट किसका कहा बेटा, लास्ट के तीन सालों के प्रॉफिट के अकॉर्डिंग जो आपको दे रखा है, one lakh ten thousand plus one lakh twenty thousand plus one lakh thirty thousand. और उसके बाद यहाँ पर आपको क्या कर लेना है, टोटल, हाँ या ना, और तीन से डिवाइड होगा। अब एक बात यहाँ पर भी हैंड टू हैंड समझ लीजिए, अगर किसी भी यहाँ पर लॉस होता, किसी भी एक साल का यहाँ पे लॉस होता, तो ध्यान रखना वो क्या हो जाता है यहाँ पर, वो यहाँ पर किसी भी साल में क्या हो जाता है, माइनस होता है, ना कि प्लस। चीजें क्लियर हैं बातें, हमने वैसे गुडविल में सीखी हुई है ऑलरेडी। अगर यहाँ पर तीन सालों के प्रॉफिट के हिसाब से कहता है एवरेज प्रॉफिट निकालो और किसी एक साल का भी लॉस होता तो हम यहाँ उसको प्लस ना करके माइनस करते। ठीक है सर, यहाँ तो समझ में आ गई बात। इनका टोटल कितना हो गया मेरे बच्चों? अब जो भी आप किसी भी क्वेश्चन में अगर आप करते हो, मान लीजिए लॉस आ जाता है, तो ये चीजें जो बच्चों ने पहले से बहुत अच्छे से मेहनत करके समझा हुआ है तो उनको तो समझ में आ जाएगी बहुत आराम से कि इसको माइनस करते हैं, हाँ या ना। लेकिन जिसको नहीं समझ में आया तो उसके लिए मैंने बताया है, यहाँ पर रिपीट किया है कि अगर किसी भी तीन साल में से एक साल का क्या होता, आ, किसी भी एक साल का क्या होता बेटा, लॉस होता, तो उसको यहाँ पर क्या करते थे हम, माइनस कर देते। जैसे कि एक लाख तीस हजार रुपए प्रॉफिट ना होता, लॉस होता, तो हम यहाँ माइनस का साइन लगाते और इसको माइनस कर देते। ठीक है, खैर फिलहाल क्वेश्चन के हिसाब से बढ़ते हैं। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, प्रॉफिट दिया हुआ है, तो हम तीनों को ऐड कर लेंगे। तो ये कितना हो जाएगा बेटा, three lakh sixty thousand upon कितना हो जाएगा, थ्री। आप इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, हाँ या ना? यस सर। तो बेटा क्या प्रॉफिट आ गया आपका, बताओ क्या प्रॉफिट आ गया? हाँ जी। उसने कहा जो इस साल का प्रॉफिट माना जाएगा, किस साल का जी, जिस साल इसकी डेथ डेथ हुई उस साल का प्रॉफिट होगा एवरेज प्रॉफिट। और एवरेज प्रॉफिट कितना आया, एक लाख बीस हजार। तो यही हमारा क्या होगा बेटा, प्रॉफिट। तो लेकिन क्या आपको यही आंसर में फाइंड आउट करना को कहा था? नहीं सर, इसमें कहा था आपको कि आप निकाल लो हरी शेयर। तो फिर आपको अगेन क्या निकालना है, Hari share, Hari share of profit, Hari share of profit, ठीक है ना।
ठीक है सर, यहाँ तक चीजें क्लियर है। हरी शेयर प्रॉफिट निकालने के लिए क्या फॉर्मूला बताया था मेरे बच्चों? टोटल प्रॉफिट जो भी आपने निकाला है किसी भी तरीके से निकालना है, टोटल प्रॉफिट इनटू शेयर, जिसका जिसकी डेथ हुई है उसका शेयर इनटू टाइम। तो यहाँ पर ये ध्यान देना है कि टाइम बेस आएगा या नहीं आएगा। बिल्कुल आएगा, क्योंकि जो प्रॉफिट आपने निकाला है, क्योंकि जो आपने प्रॉफिट निकाला है वो पूरे साल का निकाला है, जबकि हरी ने जो काम किया है वो सिर्फ तीन महीने काम किया है। तो सो that इसलिए हम क्या करेंगे बेटा, हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे टाइम अपॉन ट्वेल्व, ये मंथ्स में होगा, इन मंथ्स। ठीक है सर, चलते हैं इसको फॉर्मूले में लगाते हैं। टोटल प्रॉफिट कितना है बेटा हमारा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, हाँ या ना, एक लाख बीस हजार। शेयर कितना था हरी का, हरी का शेयर चेक करिए, हरी एक इक्वल थे तो वन थर्ड हो जाएगा, तो वन थर्ड हो जाएगा इंटू टाइम, टाइम कितने महीने काम करा, तीन, थ्री अपॉन ट्वेल्व। तो बेटा ये कैंसिल हो जाएँगे, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल हो गया, तो कितना आया बेटा, टेन थाउजेंड। कितना आया जी हमारा आंसर आया टेन थाउजेंड। लेकिन इसने क्या कहा, pass the necessary journal entry, तो जर्नल एंट्री भी डालनी है। Now you have to decide which case is apply on this question. तो क्वेश्चन नंबर इलेवन के लिए जो हमारी जो जर्नल एंट्री है, आपको ये समझ में आना चाहिए जर्नल एंट्री कौन सी डलेगी। कोई बच्चा बताएगा जर्नल एंट्री कौन सी डलेगी, यहाँ पर कौन सा केस लग रहा है?
प्रॉफिट वाला केस लग रहा है sir.
Profit and loss suspense account debit sir.
नहीं प्रॉफिट, हाँ profit and loss, profit and loss suspense account वाला, हाँ या ना भाई, ये तो सही है, मैंने आपको, हाँ ये तो, ये बात तो सही है कि प्रॉफिट ही हुआ है, लेकिन केस दो बताए थे, एक बार इसको देख लीजिए।
Yes sir. Yes sir.
ये दो केस थे बेटा, यहाँ पर नोटिस कीजिए, दो केस थे। एक तो केस क्या था, जब प्रॉफिट partner क्या करें, रेशो को चेंज ना करें, और एक केस कौन सा था मेरे बच्चों, जब रेशो को चेंज करें। तो आपको क्या करना पड़ता है, क्वेश्चन को पढ़ना पड़ता है अगेन, और ये ध्यान रखना पड़ता है, या शुरुआत में अगर आपने पढ़ लिया बहुत अच्छे से तो इस क्वेश्चन को जैसे मैंने पढ़ लिया था बहुत बहुत अच्छे से, इस क्वेश्चन में ये नहीं कहा कि रेशो चेंज हुआ। बताओ किसी कहीं भी कहा कि जो बच गए partner कौन बच गए थे, राम और मनु ने रेशो चेंज किया अपना, बोलो
No sir.
नहीं किया। अब नहीं किया तो कौन सा लगेगा, ये वाला नोट चेंज। नोट चेंज में कौन सी एंट्री बता रखी, दो, या तो प्रॉफिट है तो कौन सी डलेगी, profit and loss suspense account debit to deceased partner capital account, और लॉस होता तो इसकी Reverse हो जाती है ना, लॉस होता तो इसकी रिवर्स हो जाती।
Deceased partner capital.
That's so that that's why हम एंट्री डाल देंगे बेटा प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, आप पूरा लिखना है, profit and loss suspense account debit to deceased partner.
Reverse हो जाता।
Deceased partner कौन है हमारा, हरी, टू हरीश कैपिटल Account ten thousand and ten thousand. Clear आया समझ में?
Yes sir.
अगेन कौन सा क्वेश्चन करना है? फोर्टीन जो मैं कराऊँगा। अब आप क्वेश्चन नंबर
डिजीज partner यानी कि जो जा रहा।
आप क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए और माइक बंद कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा है बेटा मनोज, जैसे मैंने आपको कहा आपको छोटी छोटी बातें शुरुआत में लिखनी है, तो हम लिख देते हैं मनोज, राकेश और हर्ष, तीन पार्टनर हैं। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं, तीन पार्टनर हैं जिनका रेशियो कितना था बेटा? टू टू वन। और मनोज की डेथ हो गई, मैं डर रहा था कहीं हर्ष की ना हो जाए, हमारी क्लास में हर्ष भी बैठा हुआ। ठीक है, लो जी मनोज की डेथ हो गई, इनका रेशो ये था। और जैसे मैंने आपको बताया था आपको हैंड टू हैंड लिख देना है कि मनोज डाइड ऑन, कब डेथ हुई बेटा इसकी? थर्टियथ जून। मैंने आपको पहले बताया था क्वेश्चन में एक ही पैटर्न फॉलो है जो बहुत गलत है, इस तरह से होना नहीं चाहिए वैसे, है ना, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अब यहाँ पे तो ज्यादातर तीस जून ही मिलेगी आपको, लेकिन एग्जामिनर वहाँ पे बोर्ड के पेपर में कुछ और ही डेट डालता है। खैर इसके हिसाब से समझिए तो तीस जून के हिसाब से मतलब है। अच्छा एक बात और बताऊँ मैं आपको, इसमें ये भी देख लेना चाहिए साल कब एंड हो रहा, इकतीस मार्च में या इकतीस दिसंबर में। यहाँ पर भी एग्जामिनर कभी कभी खेल जाता है। तो मैंने देखा, अगर मैं इसको देखूँ कि कहीं ना कहीं बात जरूर लिखी रहेगी और कुछ नहीं बताया तो इकतीस मार्च ही मान के चलते हैं। तो इसमें बताया नहीं है तो हम क्या मान के चलेंगे, साल इकतीस मार्च को ही खत्म होते हैं, और इकतीस मार्च को खत्म होने का मतलब हो गया थ्री मंथ्स इसने काम किया, हाँ या ना? ठीक है बहन बच्चों, आगे क्या करना आपको, उसके बाद करना आपको प्रॉफिट कौन सा बेस का है। इन्होंने कहा Rakesh and Harsh decide to continue the business. Rakesh और हर्ष क्या करेंगे, बिजनेस को कंटिन्यू करेंगे। शेयर ऑफ प्रॉफिट और loss of the deceased partner from the beginning of the year up to the date of his death was to be determined. कैसे डिटरमाइन करेंगे? On the basis of last year profit. ठीक है, तो प्रॉफिट, प्रॉफिट ऑन कौन सा बेस है बताओगे कोई? Profit on
Time base.
Time base. क्योंकि क्यों, क्यों है टाइम बेस? क्योंकि इसने कह दिया इस साल का जो प्रॉफिट मानेंगे कौन सा मानेंगे,
Last year.
बिल्कुल सही, टाइम बेस। तो टाइम बेस है प्रॉफिट, तो टाइम बेस का मतलब है लास्ट ईयर, और लास्ट ईयर का प्रॉफिट कितना है?
दो lakh. Last year Y A R last year.
Loss भी दे रखा सर इसने।
हाँ ये इसलिए तो मैंने क्वेश्चन ये अटेम्प्ट किया है कि मैं कराऊँगा इसको। आप ध्यान से समझना, ये है लॉस। तो पिछले साल का जो भी प्रॉफिट या लॉस होगा वही इस साल का माना जाएगा, है ना मजे की बात। तो इस साल का क्या हुआ बेटा, करंट ईयर में क्या हुआ बोलो? करंट ईयर में हुआ लॉस दो लाख का।
लॉस।
हाँ इसमें हैरानी की क्या बात है, समझा तो दिया। इसने क्या प्रॉफिट ऑन टाइम बेस होगा, और क्वेश्चन कह रहा है कि जो भी पिछले साल का होगा वो माना जाएगा। ठीक है जी, टाइम बेस क्या हुआ लास्ट ईयर। अब लास्ट ईयर का क्या देखा, लॉस हो रहा, तो इस साल भी तो वही माना जाएगा जब कहते हैं पिछले साल को बेस बनाना।
Yes sir.
ठीक है, आगे चलिए। अब इसने कह दिया लॉस, अब हमें किसका निकालना शेयर बेटा, मनोज का। तो हम लिखेंगे मनोज शेयर। मनोज का, अब मैं फॉर्मूला नहीं लिख रहा क्योंकि आपको पता चल गया। तो मनोज का शेयर कैसे निकलेगा बेटा, total loss two lakh into his share, share कितना है टू अपॉन फाइव इंटू क्या कर देंगे बेटा इंटू में आ, इसका टाइम, टाइम कितना थ्री अपॉन ट्वेल्व, हाँ या ना। आप इसको सोल्व करेंगे तो कितना आएगा बेटा, करो अपने आप सोल्व इसको, कितना ये आया बेटा ट्वेंटी थाउजेंड। आप इसको सोल्व कर लेना, ट्वेंटी थाउजेंड आ रहा है मेरा, आपका भी ट्वेंटी थाउजेंड आएगा। गॉट it. अब ये क्या आया बेटा, ध्यान रखना अगेन ये क्या है, लॉस है इस बार। ठीक है, अब क्या चेक करना है, केस कौन सा लगेगा। अगर मैं बात करूं जनरल एंट्री की, तो देखो क्या इन्होंने रेशो चेंज किया है,
नो सर.
नहीं। तो इसका मतलब अगर हम शुरुआत में जाएं यहाँ पर, तो रेशो तो चेंज नहीं किया, डज not change, तो केस तो यही है, केस फर्स्ट, लेकिन यहाँ प्रॉफिट नहीं हुआ, क्या हुआ है, लॉस। तो लॉस के टाइम पे क्या Entry डल जाएगी, रिवर्स डल जाएगी, जो हमारे याद है उसकी रिवर्स एंट्री डल जाएगी।
Loss.
That means क्या एंट्री डल जाएगी बच्चों, deceased partners capital account debit.
Manoj
हाँ जी बिल्कुल, मनोज, ये क्या लिख दिया गया, Manoj capital account debit to profit and loss suspense account twenty thousand and twenty thousand.
capital to
तो चीजें इतनी आसान हो जाती हैं अगर आप नोट्स के हिसाब से पढ़ते हैं। नॉर्मली बच्चे क्या करते हैं, नोट्स को ऐसे समझते हैं जैसे फर्स्ट क्लास होगी जो कंसेप्चुअल क्लास होती है कि इसका क्या समझना है तो हमें पता ही नहीं है, जब क्वेश्चन करेंगे सर जब देखेंगे। लेकिन यही मैं बताऊं मैं, अगर आप कंसेप्ट अच्छे से समझ लें ना तो क्वेश्चन में कुछ बचता नहीं है। अब हम करेंगे question number fifteen. Question number fifteen को जल्दी से पढ़ो।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में अगर मैं आपको क्वेश्चन पढ़ाऊं तो उसमें लिख रहा है बेटा एक्स वाई जेड तीन पार्टनर हैं, जिसमें कि जेड की डेथ हो गई है थर्टी थर्टी फ़र्स्ट में। His share of profit from the closure of the last accounting year till the date of his death was to be calculated on the basis of average of three complete year of profit before death. ठीक है तो इसमें प्रॉफिट टाइम बेस है और एवरेज बेसिस है। प्रॉफिट ऑफ़ द लास्ट तीन सालों के अट्ठारह, उन्नीस और सत्रह दे रखे हैं। Calculate Z share profit till the date of his death and pass necessary general entry in the following case. यहाँ पर दो केस दे रखे केस फ़र्स्ट ए और केस बी है ना? ए और बी करके दे रखे एक बार तो क्या रखा है partner रेशो चेंज नहीं करेंगे और एक बार एम्फेसाइज करके बता दिया कि रेशो चेंज कर लेंगे। ठीक है? कोई बात नहीं, पहले तो हम नॉर्मल क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर दोनों चीज़ें कह दी तो ध्यान रखेंगे, वही जैसे मैंने आपको समझा रखा, आप मोटी मोटी बातें लिख लेंगे। एक्स वाई जेड दो पा, तीन partner है जिनका रेशो कितना है? लॉजिकल बात यहाँ पे भी नहीं बताया, इसका मतलब one is to one is to one है। और जेड की क्या होगी बेटा? डेथ होगी। डाइड ऑन किसमें हुआ Z? Z died on thirty first May thirty first May thirty first May two thousand twenty twenty आया ना? ठीक है जी, यहाँ तक तो चीज़ें क्लियर है। आगे चलते हैं। प्रॉफिट तीसरी लाइन में क्या समझा रखा? प्रॉफिट ऑन कौन सा बेस है? टाइम तो profit on time base time base में क्या सर? एवरेज एवरेज प्रॉफिट ठीक है। जैसे आपको क्लियर हो जाए तो आप क्या निकाल लोगे? एवरेज प्रॉफिट एवरेज प्रॉफिट जैसे ही निकाल लोगे तो कैसे निकलेगा बेटा? लास्ट ईयर के तीन सालों के प्रॉफिट जोड़ देंगे। अट्ठारह हज़ार प्लस उन्नीस हज़ार प्लस सत्रह हज़ार। इनको क्या कर देंगे बेटा हम? डिवाइड कर देंगे। किससे? तीन से। जो आएगा वो क्या क्या लाएगा आपका बेटा? एवरेज प्रॉफिट कितना हो जाएगा बेटा ये? एटीन थाउज़ेंड, नाइनटीन थाउज़ेंड और सेवनटीन थाउज़ेंड। कितना हो गया? फिफ्टी फोर थाउज़ेंड और डिवाइड कर दो आप इसको तीन से तो कितना आ जाएगा? Eighteen thousand. Point to be noted, ये जो एटीन थाउज़ेंड आया है, ये जो एटीन थाउज़ेंड आया है, ये एवरेज प्रॉफिट आया है, एवरेज प्रॉफिट आया है एटीन थाउज़ेंड, यानी कि यही हमारा क्या हो जाएगा बेटा? Profit for this year. Profit कितना हो गया इसी साल के लिए? एटीन थाउज़ेंड, इसी साल के लिए एटीन थाउज़ेंड हो गया। लेकिन ये क्या हुआ? ये टोटल प्रॉफिट हुआ। हमें किसका निकालना है मेरे बच्चों? किसकी डेथ हुई थी? जेड की। हम निकाल लेंगे Z share, Z share. Z का शेयर कितना होता है? Total profit into his share. His share कितना? वन थर्ड इंटू उसने जितने महीने काम किया। कितने महीने काम किया अब जी? अप्रैल मई, थर्टी फ़र्स्ट में है तो that means May countable है, तो दो महीने काम करा। तो यहाँ पर इसलिए कहता हूँ मैं इतना फोकस देने के लिए। तो दो बटे बारह, हाँ या ना? आप इसको सोल्व करेंगे थ्री सिक्स हो जाएगा और टू सिक्स हो जाएगा और इससे काटोगे तो कितना आ जाएगा? वन थाउज़ेंड। तो जेड का शेयर कितना आ गया बेटा? जेड शेयर वन थाउज़ेंड। यहाँ तक तो मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमने कर लिए। अब क्वेश्चन में केस दो दे रखे, ए केस और बी केस। मैं आपको आमने सामने इसलिए करके दिखा रहा सो that आप डिफरेंशिएट कर सकते हो। देखो बेटा, केस ए में क्या क्या रखा और केस बी में क्या क्या रखा, ध्यान से देखेंगे। देखिए, माइक बंद करो बेटा, जिसका भी माइक ओपन है। केस ए समझिए, केस ए में क्या रखा, profit sharing ratio of remaining partner does not change, does not change, does not change. ना भी कहता तो ये हम खुद समझ जाते कि रेशो चेंज नहीं है, और जब रेशो चेंज ना हो तो एंट्री कौन सी डलती है बेटा?
Profit and loss suspense account debit
बिल्कुल, profit and loss suspense account debit
to deceased partner.
to disease, और डिजीज कौन है? जेड, तो जेड्स कैपिटल अकाउंट, और कितनी अमाउंट है जी? One thousand, one thousand complete है क्वेश्चन ये वाला केस के हिसाब से। लेकिन जब ये कह दे बी केस में रेशो चेंज, रेशो क्या है मेरे बच्चों? चेंज है। जब रेशो चेंज हो जाता है तो आपको एक बात पता होनी चाहिए कि रेशो पता होना चाहिए, तो हम लिख देंगे न्यू रेशो क्या है, न्यू रेशो। देखो दे रखा उसमें बुक में, बताओगे देख कर कितना है? Three to two, बिल्कुल सही।
Three ratio two.
अब जब न्यू रेशो, जब रेशो चेंज हो जाता है तो या बताएगा कोई बच्चा बिना देखे एंट्री क्या थी? ये वाली तो डलती नहीं, एंट्री क्या डलती है?
Gaining partner capital account debit
hmm
to deceased partner.
बिल्कुल, गेन टू डिजीज पार्टनर डलती है, हाँ या ना? अब मुझे गेन तो पता चले एटलीस्ट, तभी तो एंट्री डालूँगा। तो पहले मैं क्या निकालूँगा बेटा? गेनिंग रेशो किसका? रिमेनिंग पार्टनर। रिमेनिंग कौन है हमारे? एक्स और वाई। तो हम पहले हम निकाल लेंगे एक्स गेनिंग रेशो, इसमें काम बढ़ जाता है। पहले हम एक्स का गेनिंग रेशो निकालेंगे। गेनिंग रेशो क्या होता है बेटा? New ratio three upon five minus old ratio. Old ratio कितना था? वन इक्वल था ना, तो वन थर्ड हो जाएगा। तो एलसीएम आ जाएगा कितना बेटा? फिफ्टीन, पाँच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, पाँच एकम पाँच, नौ में से पाँच जाएँगे चार, चार बटे पंद्रह, हाँ या ना?
अब निकल लेंगे वाई का। डेथ किसकी और थी? जेड की, ठीक है। तो जेड गेनिंग रेशो निकल लेंगे बेटा। इसका न्यू कितना? टू अपॉन फाइव, देख रहे हैं ना ये ratio new two upon five minus old ratio, old कितना? थ्री। तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, तीन दूनी छः माइनस तीन पंजे पंद्रह, पाँच एकम पाँच, तो कितना आ जाएगा मेरे बच्चे? एक बटे पंद्रह। तो that means we can say that gaining ratio equal to कितना हो गया? फोर इज टू वन. हाँ या ना? गेनिंग रेशो कितना हो गया? फोर इज टू वन. अब हमें एंट्री पता चलेगी क्या डालनी है। क्यों? क्योंकि हमें गेनिंग पता चलेगा किसको गेन हो रहा है, एक्स को भी और वाई को भी। तो हम लिखेंगे X capital account debit, Y's capital account debit to. To क्या डालेंगे बेटा? टू डाल लेंगे हम डीजीज partner. डीजीज कौन है हमारा? जेड। तो टू जेड्स कैपिटल अकाउंट। कितना है जेड का कैपिटल, सॉरी प्रॉफिट अभी निकाला था ना हमने, ये एक हजार, तो हम यहाँ लिख देंगे वन थाउजेंड। ठीक है मेरे बच्चों, और इसको कौन से रेशो में बांट देंगे इनके? गेनिंग रेशो में। वो कितना है? फोर इज टू वन। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? आठ सौ और दो सौ, और यही आपकी एंट्री होगी केस बी की। डन, क्लियर है?
Yes sir.
तो आज की क्लास में मैं इतना ही रखूंगा।
Yes sir.
आप एच डब्ल्यू लिखो अपना, कौन कौन से क्वेश्चन आपने करने हैं। Question number, uh, seven two, seven two, uh, nineteen आपको अब ट्राई करने हैं। You can do it, I know, लेकिन कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उसको हम कल सॉर्ट आउट करेंगे। ठीक है बेटा, तो आज की क्लास में इतना रखते हैं, नई क्लास में नए प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे।